जेडीयू के एमएलसी रामेश्वर महतो ने अपनी ही पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। रामेश्वर महतो का आरोप है कि उमेश कुशवाहा पार्टी को कमजोर करने में लगे हैं। उन्होंने कहा कि उमेश कुशवाहा चंद चापलूस लोगों से घिरे हैं और हम जैसे पार्टी के एमएलसी को भी नजरअंदाज किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने कहा कि उनका जुड़ाव केवल ऐसे लोगों से है जो पार्टी की मजबूती से काम नहीं कर रहे और केवल अपनी मजबूती कैसे बनी रहे, इसी पर उनका ध्यान है और इस तरह वो पार्टी को नुकसान पहुँचा रहे हैं। रामेश्वर महतो ने कहा कि उनकी आस्था मुख्यमंत्री नीतीश कुमार में है और ये मुख्यमंत्री का बड़प्पन है कि उन्होंने उमेश कुशवाहा को दोबारा प्रदेश अध्यक्ष बनाया, लेकिन उमेश कुशवाहा पार्टी हित की बात करने वाले लोगों से किनारा कर रहे हैं और जो लोग उनकी चापलूसी करते हैं उन्हीं के बीच रहना चाहते हैं, ताकि वो पार्टी की मजबूती में नहीं बल्कि अपनी मजबूती में विश्वास करते रहें। कहा जा सकता है कि विधान पार्षद रामेश्वर महतो ने एक ऐसे तल्ख बयान के साथ जेडीयू में घमासान को जन्म दे दिया है।
है कि उनको दोबारा से प्रदेश अध्यक्ष का जिम्मेवारी मुख्यमंत्री जी ने दिया। लेकिन जिस प्रकार से उनको प्रदेश में लोगों को जोड़ के आगे पार्टी को मजबूत करने का काम करना चाहिए, वो कहीं ना कहीं गुटबाजी में।
रामेश्वर महतो ने कहा कि इस मामले को लेकर वो जल्द ही पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह से भी मुलाकात करेंगे।
गुटबाजी हो रही है जदयू
गुटबाजी का आरोप लगा रहे हैं आप पर रामेश्वर महतो।
विपक्षी एकता कैसे सफल होगी जब पार्टी ही सही नहीं चल रही है ये
अपने स्वार्थ के लिए कर रहे हैं।
उनको बैठक में नहीं बुला रहे आप लोग।
कहा जा रहा है। देखिए पार्टी का कोई भी पार्टी का नीति सिद्धांत होती है और सबका एक प्रोटोकॉल है।
सर इधर भी।
यदि कोई प्रदेश अध्यक्ष किसी भी कार्यकर्ता का या नेता का या विधायक का बात नहीं सुनते हैं तो हमारे नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के यहाँ जाते हैं। उसके बाद माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के यहाँ, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के बाद सर्वमान्य।
एकदम मुँह में घुसा दिया ऐसे।